Hi everyone, welcome back to our channel KN ACADEMY। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ डायरेक्ट हायरिंग्स के बारे में, जहां पे एचआर की मेल आईडी भी है, आपको डायरेक्टली सीवी सेंड करना है अपना। सो मल्टीपल कंपनीज है यहाँ पे। सबसे पहले आईटीसी इन्फोटेक की जो हायरिंग है वो है फ्रेश टेक ग्रेजुएट्स के लिए। आपको जल्द से जल्द अप्लाई कर देना है। स्किल्स का जो रिक्वायरमेंट है वो है डेटा साइंस एंड पाइथन। इसमें आपके बीटेक, बी, बीएससी, मैथमेटिक्स और स्टेट्स, एमई और एमटेक के स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। जो आपका वर्क लोकेशन है वो है कोलकाता, वर्क फ्रॉम अपॉर्चुनिटी होने वाली है। इस वाली मेल आईडी पे आपको अपना सीवी सेंड कर देना है। ओके, नेक्स्ट जो हायरिंग अपॉर्चुनिटी है वो है आपकी के सॉल्व की तरफ से। They are hiring for Java Salesforce freshers. यहाँ पे जावा, ओप्स एंड माईएसक्यूएल की रिक्वायरमेंट होने वाली है। Noida, Indore and Pune location, three different location के लिए आपकी ओपनिंग होने वाली है। एक्सपीरियंस फ्रेशर डेफिनेटली एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए। इस वाली मेल आईडी पे आपको क्या करना है, सीवी सेंड कर देना है जल्दी से जाके। स्टेट एक्सो की तरफ से आपकी हायरिंग अपॉर्चुनिटी होने वाली है full stack developer intern plus PPO opportunity. इसमें आपके परफॉर्मेंस के बेसिस पे आपको फुल टाइम अपॉर्चुनिटी भी मिलने वाली है गाइस। क्लियरली मेंशन है this would be a internship plus PPO opportunity and student graduating in 2024 are eligible to apply for this opportunity. So जो आपके 24 बैच के स्टूडेंट्स हैं वो एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए। गुड़गांव आपका लोकेशन होने वाला है। इस वाली मेल आईडी पे आपको सीवी सेंड कर देना है। सब्जेक्ट लाइन आपको क्या रखना है, application full stack developer intern. इस वाली सब्जेक्ट लाइन को कॉपी करके आप सीवी की सब्जेक्ट उसमें मेल की सब्जेक्ट लाइन में मेंशन करके सीवी सेंड कर देना। नेक्स्ट जो हायरिंग है वो है क्लियरग्यू इन्फोटेक की तरफ से आपकी मल्टीपल इंटर्नशिप होने वाली है। एक तो React JS intern, Node JS intern, एक बीईडी इंटर्न। ओके, आपकी पेड इंटर्नशिप होने वाले थ्री मंथ्स की। बी, बीटेक और एमबी के स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं इंदौर लोकेशन के लिए। इस वाली मेल आईडी पे अपना सीवी सेंड कर देना है। नेक्स्ट जो हायरिंग अपॉर्चुनिटी है वो है विप्रो की तरफ से। Wipro currently inviting application for an analyst role Gurgaon location के लिए। अगर आप M com, B, B com और बीबी के स्टूडेंट्स हैं, एमबी के स्टूडेंट्स हैं, तो आप इसमें एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए। सो नॉन टेक्निकल के लिए एज अ एनालिस्ट आपको करना क्या है, इस वाली मेल आईडी पे जो कि विप्रो की ऑफिशियल मेल आईडी है, आपको अपना सीवी सेंड कर देना है। ओके, सो आपकी डायरेक्ट हायरिंग अपॉर्चुनिटी होगी। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट जो हायरिंग है वो है Allerin की तरफ से। They are hiring for trainee business analyst. यहाँ पे जो रिक्वायरमेंट होने वाले हैं, good communication skills you should have, B, B Tech और एमबी के स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं। Must have done direct customer interaction, strong understanding होना चाहिए आपके पास, data modelling, object modelling, over design principle. Okay, so as a business analyst trainee आप इसमें अप्लाई करने वाले हैं। बिजनेस एनालिस्ट काफी अच्छी हायरिंग अपॉर्चुनिटी होने वाली है। नेक्स्ट मैं बात करता हूँ, एक आपका गाइस वर्कशॉप होने वाली है, जो वेबिनार होने वाला है कोडिंग निंजास की तरफ से। सो अगर आप डेवलपर हैं और सीएस एजुकेशन लाइक बेसिकली यहाँ पे आपका पूरा टेक्निकल एक वेबिनार होने वाला है, जिसमें आपके सेकंड ईयर के यहाँ पे फर्स्ट ईयर से लेकर pre final year college students eligible हैं अप्लाई करने के लिए। सो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं, एक बार इसको चेक कर लेना। इस वाले वेबिनार में आपको बहुत सारे बेनिफिट्स मिलने वाले हैं, सारी चीज़ें आपको मिलेंगी, इंटर्नशिप, प्लेसमेंट, फ्लेक्सिबल प्रोग्राम, सारी चीज़ें जो यहाँ पे डिस्कशन होने वाला है। सो गाइस एक बार इसको आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन इसमें डेफिनेटली कर देना, आप कर सकते हैं अगर आप रिलेवेंट लाइक मैच करते हैं स्किल्स वगैरह को, क्राइटेरिया को। सो बेसिकली इसमें अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट जो हायरिंग अपॉर्चुनिटी होने वाली है गाइस वो आपकी Capita की तरफ से होने वाली है। Capita की जो हायरिंग अपॉर्चुनिटी है वो है सर्विस डेस्क एनालिस्ट। ओके, इसकी हायरिंग अभी ओपन हो गई।
एंड आपकी फुल टाइम अपॉर्चुनिटी है, हाइब्रिड आपका मोड होने वाला है। सो सर्विस डेस्क एनालिस्ट में क्या होता है, आपका बेसिकली सपोर्ट ही होता है। तो सपोर्ट में जैसे कि एक्शन कस्टमर सर्विस की नॉलेज होना चाहिए। ओके, एस एल एस वगैरह में आप लाइक एस एल एस से पहले आप किस तरीके से काम करेंगे, I T issues की एंड ट्रबल शूटिंग की नॉलेज होना चाहिए। फर्स्ट लाइन सपोर्ट इंजीनियर जो होता है उसके लेवल पे आप काम करने वाले हैं। सो इसमें भी आप अप्लाई कर सकते हैं। सो इस वीडियो में हमने काफ़ी लेटेस्ट हायरिंग्स के बारे में डिस्कस किया है। एक और लास्ट हायरिंग के बारे में आपको बता देना चाहता हूँ जो कि आपकी Revature की तरफ से होने वाली है। Revature की लिंक के लिए काफ़ी स्टूडेंट पूछते रहते हैं कि Revature की लिंक, क्योंकि स्टूडेंट्स को टेस्ट वगैरह आ रहे हैं ना, कि ऑनलाइन असेसमेंट का मेल भी आता है जिसमें पूरा प्रोसेस मेंशन है। एंड Revature की क्या लिंक है, सो ये है आपकी Revature की लिंक जो अभी ओपन है एंट्री लेवल सॉफ्टवेयर डेवलपर के लिए। पूरा क्राइटेरिया आप यहाँ पे समझ सकते हैं। इसमें बी बी टेक के स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं, एम सी और एम एस सी के स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं, 23 एंड 24 के जो बैच के स्टूडेंट्स हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। सो पूरा प्रोसेस यहाँ पे क्लियरली मेंशन है, आपको अप्लाई कर देना है। अप्लाई करने पे आपको क्या है, इस तरीके से कुछ एप्लीकेशन फॉर्म ओपन होगा Revature का। सो इस वाले फॉर्म को आपको फिल कर देना है। So in this video I have discussed about multiple hiring. I hope you like this video. Thank you guys. Thanks for watching.